चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।
नमस्कार, Vinay Classes की ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। प्रश्नावली 3.4 प्रश्न संख्या एक। प्रश्न है, निम्न के किसके निश्चित, असंभव तथा हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता, इनके उत्तर बताने हैं। ठीक है, तो ये एक ऐसे प्रश्न है जो हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं और पक्का होंगे ही होंगे, इस प्रकार के उत्तर हमें इनमें देने हैं। तो पहला प्रश्न क्या है, देखो, आज आप कल से अधिक आयु के हैं। ये प्रश्न ये कह रहा है कि आज जो है आप कल से अधिक आयु के हैं, यानी अगर आप आ, कल चार साल के थे तो बाद में आप पाँच साल के हो सकते हो। क्या ये हो सकता है? क्या हंड्रेड परसेंट हो सकता है? तो इसका उत्तर क्या होगा? निश्चित रूप से सही है, यानी निश्चित। ठीक है, आज आप कल से अधिक आयु के हैं, निश्चित रूप से यह सही है। फिर है, एक सिक्के को उछालने पर चित्त आएगा। देखो ये क्या होता है, आपने सिक्का तो देखा ही होगा, एक तरफ हेड होता है, एक तरफ क्या होता है, टेल होता है। हेड को हम कहते हैं हिंदी में चित्त और टेल को कहते हैं पट। ठीक है, तो इस सिक्के को उछालने पर क्या ये हंड्रेड परसेंट है कि हेड आएगा या चित्त आएगा? हंड्रेड परसेंट आप कह सकते हो क्या? नहीं कह सकते हो। आ सकता है लेकिन आप निश्चित रूप से नहीं कह सकते, है ना। तो इसका उत्तर क्या होगा कि हो सकता है, ठीक है, हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। हो सकता है लेकिन गारंटी नहीं है होगा, है ना। चलो फिर है, एक पासे को फेंकने पर आठ आएगा। भाई हम जानते हैं कि एक पासे में केवल छः अंक ही होते हैं। कितने होते हैं? छः। इस तरफ एक, दो, तीन, चार, पाँच और आगे की तरफ छः, तो छः से ज़्यादा तो होते ही नहीं है। तो आठ कैसे आ जाएगा? अगर एक पासे को मैं फेंकूंगा तो उसमें आठ कैसे आ जाएगा? ठीक है, तो हम यहाँ कहेंगे यह असंभव है। क्या है? असंभव, ऐसा हो ही नहीं सकता। फिर चौथा प्रश्न क्या है, अगली ट्रैफिक लाइट हरी दिखेगी।
हम जब रोड पर जाते हैं तो ट्रैफिक सिग्नल आता है, है ना। तो वो ट्रैफिक सिग्नल कौन कौन सी लाइट देता है? एक लाल, एक हरी और एक पीली। अब इस बात की क्या संभावना है कि आप जब जा रहे हो तो हरी लाइट ही दिखेगी, ये कोई गारंटी है क्या? गारंटी तो नहीं है ना। हाँ, हो सकता है कि हरी लग जाए लाइट, है ना, हो सकता है, लेकिन निश्चित रूप से अपन इसको नहीं कह सकते कि हरी लाइट ही लगेगी। तो इसका उत्तर ये वाला देना अपने को, हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। फिर अगला देखो, कल बादल घिरे रहेंगे। भाई आज तो मेरे बादल घिरे हुए हैं ऊपर, ठीक है, लेकिन इसका कोई मुझे गारंटी थोड़ा ना था कि बादल घिरे रहेंगे। अच्छा, कल का मैं बता सकता हूँ क्या कि कल बादल घिरे रहेंगे? गिर भी सकते हैं और नहीं भी गिर सकते हैं, दोनों संभावनाएं हैं इसमें तो, है ना। तो इसका उत्तर मैं निश्चित रूप से नहीं बता सकता, ना ही असंभव कह सकता हूँ। असंभव भी नहीं है, हो सकता है, है ना। तो उत्तर क्या होगा? हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। प्रश्न संख्या दो है, <clears throat> एक डिब्बे में छह कंचे हैं, यानी हमारे पास एक डिब्बा है और उसमें छह कंचे हैं, छोटी छोटी गोलियां है ना, कंचे का मतलब ये छह कंचे, जिन पर एक से छह संख्याएं अंकित है। इन कंचों पर छह संख्या एक दो तीन चार पाँच और छः, ये नंबर लिखे हुए हैं, ठीक है। अब इनके उत्तर देने हैं। संख्या दो वाले कंचे को इसमें से निकालने की प्रायिकता क्या होगी? अब यहाँ पर ये जो प्रायिकता है ना बेटा, वो क्या होती है, इसको समझो। प्रायिकता का मतलब होता है कि कोई भी घटना घटित होगी, है ना। जैसे कोई व्यक्ति चल रहा है रोड पर, कार लेके चल रहा है, तो उसका एक्सीडेंट होगा, इसकी क्या संभावना है, इसी को हम प्रायिकता बोलते हैं कि भाई उसका एक्सीडेंट होगा, इसकी क्या प्रायिकता है। तो हम कहते हैं कि उसका एक्सीडेंट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो इसकी जो हम उत्तर निकालेंगे उसी को हम प्रायिकता कहते हैं। जैसे कल बरसात होगी या नहीं होगी, ठीक है, तो कल हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। अगर होगी तो इसकी प्रायिकता एक है, अगर नहीं होगी तो इसकी प्रायिकता कितनी है, जीरो है। तो ये होता है प्रायिकता कि कोई भी घटना घटित होगी या नहीं होगी, इसकी संभावना को क्या कहते हैं, प्रायिकता कहते हैं। अब अगर हमें किसी की प्रायिकता ज्ञात करनी है तो उसका सूत्र होता है प्रायिकता बराबर प्रायिकता बराबर कुल परिणाम, सॉरी अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम बट्टा कुल परिणाम। अब इसको समझो, ठीक है। कुल परिणाम का मतलब ये हो गया कि इस प्रश्न में हमें क्या कहा, छह कंचे हैं, तो इसमें टोटल कितने कंचे हैं, छह कंचे, तो ये हमारे पास कुल परिणाम है, ठीक है। फिर अनुकूल परिणाम, फिर इसने क्या कहा, संख्या दो वाले कंचे को इसमें से निकालने की प्रायिकता, यानी इस कंचे में संख्या दो कहाँ है, यहाँ पर है। अगर इस कंचे को मैं यहाँ से बाहर निकाल दूँ, ठीक है, यहाँ से मैंने क्या किया, बाहर निकाल दिया, तो अब इसकी प्रायिकता बतानी है मेरे को। तो मैंने कितने कंचे को बाहर निकाला, मैंने केवल इन छह कंचे में से एक कंचे को बाहर निकाला और वो कौन सा है, दो है। समझ गए आप। तो कुल परिणाम, यानी कुल परिणाम का मतलब टोटल इसमें कितने कंचे थे, छह कंचे थे। उसमें से अनुकूल परिणाम मैंने कितने कंचे बाहर निकाले, केवल एक कंचा बाहर निकाला और वो कौन से नंबर का है, दो नंबर का है। लेकिन मैंने कंचे कितने निकाले बाहर, एक ही कंचा निकाला, तो ऊपर आएगा एक। तो अनुकूल परिणाम मतलब हमें कितने कंचे बाहर निकालने हैं और कुल परिणाम मतलब उस डब्बे में कितने कंचे थे। समझ गए ना आप। तो इसमें टोटल छः कंचे थे, उसमें से मुझे एक बाहर निकालना है और वो कौन से नंबर का, दो नंबर का। तो कुल परिणाम इसमें छः है और उसमें से अनुकूल परिणाम कितना है, एक है। तो इसकी प्रायिकता क्या हो गई, एक बट्टे छः। ये इसका उत्तर हो जाएगा पहले का। फिर दूसरा, ठीक है, संख्या पाँच वाले कंचे को इनमें से निकालने की प्रायिकता बताओ। तो अब की बार मुझे जो है दो को बाहर नहीं निकालना है, अब की बार इस पाँच को बाहर निकालना है, ठीक है। तो कंचे में निकाल कितना हूँ, एक ही तो कंचा निकाल रहा हूँ, तो इसका भी सूत्र लगाना है प्रायिकता बराबर, प्रायिकता बराबर अनुकूल परिणाम बट्टे कुल परिणाम। तो कुल परिणाम बेटा या इसमें कितने हैं, ये कुल परिणाम एक दो तीन चार पाँच छः, कुल परिणाम है छः। अनुकूल परिणाम मुझे इसमें से कितने कंचे निकालने हैं, एक कंचा ही निकालना, और वो कौन से नंबर का है, पाँच नंबर का है। लेकिन निकाला कितना मैंने, एक ही निकाला, तो अनुकूल परिणाम कितना हो गया, एक। तो दोनों का जो उत्तर है बेटा एक बट्टा छः ही होगा। दोनों का उत्तर कितना होगा, एक बट्टा छः होगा। प्रश्न संख्या तीन है, यह निर्णय लेने के लिए कि कौन सी टीम खेल प्रारंभ करेगी, एक सिक्का उछाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि आपकी टीम खेल प्रारंभ करेगी। अब इस प्रश्न को ध्यान से समझना। हमें जो है जैसे एक मैं हो गया और एक आप हो गए, ठीक है। हमें एक सिक्का मिल गया, इस सिक्के के इस तरफ हेड है और इस तरफ टेल है। अब मुझे जीतना है। मैंने इस सिक्के को उछाला, इस सिक्के को उछाला, मैंने कहा हेड आना चाहिए, और वास्तव में सिक्के में ऊपर क्या आ गया, हेड आ गया, तो मैं जीत गया। और मैं अगर जीत गया तो मैं खेल को क्या करूँगा, प्रारंभ करूँगा, है ना। मैं खेल को क्या करूँगा, प्रारंभ करूँगा। तो अब मुझे इसकी प्रायिकता बतानी है कि हाँ मैं ही खेल प्रारंभ करूँगा, इसकी क्या प्रायिकता होगी, ठीक है। तो जो जीता वो खेल प्रारंभ करेगा, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे, क्योंकि प्रायिकता क्या होती है, प्रायिकता बराबर होता है अनुकूल परिणाम बट्टा कुल परिणाम, ठीक है। तो अब मैंने कहा इसमें बताओ कुल परिणाम कितने हैं, तो एक सिक्के में हेड भी होता है और टेल भी होता है, तो कितने परिणाम हुए, दो परिणाम हुए। कुल परिणाम इसमें कितने हैं, दो आए, दो परिणाम हैं। अब जो जीतेगा <clears throat> वो चीज़ ऊपर आएगी। अगर मैंने हेड बोला तो हेड ऊपर आएगा, अगर मैंने टेल बोला तो टेल ऊपर आएगा। अब मैंने क्योंकि हेड बोला, ठीक है, वो ऊपर आ गया और मैं जीत गया, है ना। तो अब यहाँ पर ऊपर आने वाली संख्या कितना है, यानी अनुकूल परिणाम कितना है, एक ही तो है, है ना, एक ही है ना भाई। हेड और टेल दोनों एक साथ तो आ नहीं सकते, ऐसा कभी नहीं हो सकता, है ना। और कुल परिणाम कितने हैं, दो, एक हेड और एक टेल। अब मैं जीतने वाला हूँ, मैंने हेड बोला और सिक्के में ऊपर हेड आ गया, तो कितनी चीज़ आई, एक आई कि दो आई, एक ही चीज़ आई ना, और वो कौन सी आई, हेड आई, है ना। तो अनुकूल परिणाम यहाँ पर कितना आया, एक, और कुल परिणाम कितने हैं, दो, क्योंकि भाई एक सिक्के में हेड भी होता है और टेल भी होता है, इसका मतलब परिणाम कितने हैं, टोटल परिणाम है दो। लेकिन मुझे एक ऊपर लाना है और वो कोई भी आ सकता है, हेड भी आ सकता है और टेल भी आ सकता है। अब क्योंकि मैं मैच जीतने वाला हूँ और मैंने हेड बोला तो ऊपर क्या आ गया, हेड आ गया, तो ऊपर कितनी चीज़ आई, दोनों आ गई क्या, दोनों नहीं आई ना, एक ही आई। तो अनुकूल परिणाम एक आया और कुल परिणाम कितने हैं, दो। तो जो प्रायिकता होगी वो होगी एक बट्टे दो। यानी यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ मेरी टीम खेल प्रारंभ करेगी, इसकी प्रायिकता जो होगी वो कितनी होगी, एक बट्टे दो। तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करो। Thank you.
Vinay Classes की प्लेलिस्ट के लिए आपको यूट्यूब के सर्च में जाना है, ऊपर लिखना है Vinay Classes और सर्च करना है। इसमें आपको मेरा चैनल दिखाई देगा, चैनल में आपको जाना है। इसके बाद में यहाँ पर देखो होम, वीडियोज़ और प्लेलिस्ट का ऑप्शन है। तो इस प्रकार से आप मेरी प्लेलिस्ट पा सकते हैं।